हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी उम्मीद है आप सब ठीक होंगे इस वीडियों बात करने वाले हैं मनाली में तस सबसे अच्छी गुपने जेगे बारे में तो आईए फिडियो स्टार्ट करते हैं मनाली पूरे भारत के सबसी कुपसूरत हील स्टेशन में से एक है यहां के बर्प से ढखे हुए पहाड घाटिया और देवदार और पाइन के पेडों से गिरी हुई वादिया देश विदेश से प्रटेगो को अपनी तरव्यत अकरसित करती है और मनाली नियूली मेरिट कपल के लिए एक परफेक्ट हनीमून डिस्टिनेशन है यहां पर आप एडवेंचर स्पोर्ट एक्टिविटीज भी कर सकते हैं जैसे ट्रैकिंग पेराग्लाडिंग राफ्टिंग और स्कीन और भी कई बहुत एक्टिविटीज कर सकते हैं नम्मा टैन माल रोड माल रोड पू माचल का लोकल भोजन और लोकल ड्रेज भी मिल जाएगी मनाली में घुमने आने वाले प्रटक्साम को आपको यहीं पर टहलते हुए नजर आएंगे माल रोड से करीब दो किलोमेटर दूर मनाली का प्रशीद हिडंबा देवी मंदिर इस्तीत है यह जो हिडंबा देवी है वो भीम की पतनी और गटोटकच की माधी यह बीड बार से दूर सांत स्थान पर उनका मंदिर है यह जगा बहुत ही खुपसुरत और सांधार है हिड इन दीन का हिडंबा देवार भी बहुत धुंदाम से मनाया जाता है और इस टाइम यहां प्रटों के बीड देखने को मिलती है यह मंदिर सुबह 8 से साम 6 बस तक खुला रहता है नमर 8 मनु मंदिर मनु मंदिर मनाली के प्रमुग दर्शने स्थलों में से एक है जो किलोमेटर की दूरी पर इस्तित्र राजा मनु को समर्पीत है हिंदू धार्मिक मानने ता अनुसार मनु धर्ती पे कदम रखने वाले पहले इंसान थे इसलिए उनका यहां मंदिर है और लोग पूजा करने आते हैं इस मंदिर का सांत वाता पर अन्प्रटों को अपनी तर पड़ों से गिरते जर्ना मन को मोलेते हैं सहरों में ऐसे नजारे देखने को नहीं मिल पादे और इसलिए यहां प्रटों की हमें सब लगी रहती है नमर्सिक्स वन विहार मनाली के माल रोट के पास में हैं इस्तित्र वन विहार प्रटों की एक परफेक्ट जगह है जहां अपने परिवार और बच्चों के साथ आ सते हैं यहां खेलने के लिए जुला है और एक छोटा सा तलाव भी है जिसमें आप बोटिंग के मजे ले सते हैं वन विहार सुबह नो बजे से साम पांच बस तक खुलता है और इसकी एंट्री टीकट पचास रूप है नमर्वाइ नमर्फोर वसिष्ट मंदिर मनाली से तीन किलोमेटर दूर वसिष्ट गाउं में रिसी वसिष्ट का एक प्राचिन मंदिर है जो दाद मिक्तिरष्टी से एक पवित्र मंदिर माना जाता है इस मंदिर में गरम पाने का एक कुंड भी मौजूद है जिसे वसिष्ट कुंड क की दूरी पर इस्तीत है जो मनाली से रहतांग पास के रास्ते में पढ़ती है यह जगह सनोफॉल और एडवांचर स्पोर्ट के लिए जाने जाती है यहां आके प्रटक परेग्लाडिंग रोवे और घूर सवारी करना बहुत पसल करते हैं इसके अलावा सर्दियों में यह इ जाए ऐसा हो ही नहीं सकता है कुलू मनाली से 40 किलोमेटर दूर एक खुपसूरत घाटी है जहां की वादिया हर साल लाखों सेलानियों को अकर्शित करती है यह इस्तान एडवेंचर स्पोर्ट के लिए काफी फैमस है नम्मर वन रोतांग पास मनाली से 36 किलोमेटर दूर ग आइस स्केटिंग और अन्य के मज़े ले सकें इस जगह पर वालीवूड की कई फिल्मों की सुटिंग हुई है इसलिए मनाली घुमने आने वाले प्रटक यहां भी घुमने जरूर आते हैं तो यह थे मनाली में घुमने के 10 सबसे बेस्ट टूरिस प्लेस्ट अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस चैनल को सिस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें